माँ बनना जीवन का एक सबसे अनमोल और सुखद एहसास होता है, लेकिन डिलीवरी के बाद जब शरीर हैवी हो जाता है तब काफ़ी परेशानियाँ गर्भवती महिलाओं को होती है। डिलीवरी के बाद एक माँ अपने स्वास्थ्य के प्रति इतना ध्यान नहीं दे पाती है और उसका सारा ध्यान अपने बच्चे और परिवार पर चला जाता है। ऐसे में महिलाएँ अक्सर डिलीवरी के बाद मोटी हो जाती हैं, उनका वज़न बढ़ने लगता है और इस वजह से और कई बीमारियाँ भी महिलाओं को घेरने लगती है। अगर आप चाहती हैं कि डिलीवरी के बाद आपका वज़न कंट्रोल में आ जाए, आपका फिगर दोबारा से शेप लेने लगे, तो इसके लिए कुछ टिप्स आपको अपनानी होंगी जो कि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। सबसे पहली चीज कि प्रसव के बाद मोटापा कम करने के लिए आपको वॉकिंग करनी है। प्रसव के जल्द बाद ही आपको भारी व्यायाम तो नहीं करने चाहिए, लेकिन अगर आप अपनी दिनचर्या में व्यायाम को शामिल करती हैं, जिसमें वॉकिंग एक सबसे बेहतर विकल्प होता है। वॉकिंग से गर्भावस्था के बाद वज़न को घटाने के साथ साथ हृदय स्वास्थ्य सुधार और ऊर्जा स्तर को बढ़ाने और तनाव के साथ मुकाबला करने में भी मदद मिलती है। इसके अलावा दूसरी चीज जो कि बहुत ज्यादा इफेक्टिव होती है वो है आपका डिलीवरी के बाद बच्चे को स्तनपान कराना। आप अपने बच्चे को जितना अधिक स्तनपान कराएँगी आपकी कैलोरी उतनी ही ज्यादा बर्न होगी। चर्बी के साथ गर्भावस्था के दौरान कई महिलाओं में, कई मॉमीज में लिपिड और ट्राइग्लिसराइड के स्तर में वृद्धि होती है। ऐसे में स्तनपान कराना, ब्रेस्ट फीड कराना बहुत अधिक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जिससे आपका वजन कंट्रोल में आ जाता है। तीसरा, वजन को कम करने के लिए आप पानी पिए। जब आप वजन कम करने की कोशिश कर रहे हो तब शरीर को हाइड्रेट रखने के लिए पर्याप्त मात्रा में पानी पीना चाहिए, जो कि कैलोरी को जलाने और आपके चयापचय को बढ़ाने में मदद करती है। तो ये न सिर्फ आपकी बॉडी को हाइड्रेट करता है, बल्कि इसकी सहायता से पेट में जमी गंदगी भी दूर होती है। सुबह शाम अगर आप हल्के गर्म पानी, नींबू और शहद डालकर या फिर अजवाइन वाला पानी आप इस दौरान पीती हैं तो इससे आपका एक्स्ट्रा फैट कटने लग जाता है। चौथी चीज, वजन घटाने के लिए तनाव को कम रखना भी बहुत ज्यादा जरूरी है। देखिए, जब बेबी पैदा हो जाता है तो बहुत सारी जिम्मेदारियां महिलाओं में आ जाती है। नवजात शिशु की देखभाल करना कोई मजाक बात नहीं होती है। घबराना और चिंता करना न्यू मम्मीज के लिए एक आम बात है। अच्छा खाने पीने के बावजूद भी तनाव अगर आप पर विपरीत असर डाल सकता है। इस समय जीवन शैली में कई बदलाव होते हैं, इसलिए थोड़ा बहुत तनाव तो हर किसी को रहता है, लेकिन ज्यादा तनाव से स्ट्रेस हार्मोन स्रावित होता है, जिससे मोटापा बढ़ता है। तनाव से आपकी रक्त में कोर्टिसोल की मात्रा में वृद्धि होती है और ये एक हार्मोन होता है जो आपका वजन कम करने में मुश्किल बढ़ा देता है। कोर्टिसोल के साथ एक एड्रेनालाइन हार्मोन के स्तर में वृद्धि से थकान, उदास, चिड़चिड़ापन और वजन बढ़ने लगता है। तो इस दौरान कोशिश करिए कि ज्यादा से ज्यादा आप खुशहाली वाले माहौल में रहें, अपने बच्चे के साथ ज्यादा से ज्यादा समय व्यतीत करें। पांचवी चीज, इस दौरान हेल्दी डाइट ही आपको लेनी है। बाहर का तला भुना खाना या फिर अनहेल्दी फूड्स आपको सेवन में नहीं लेने हैं। इससे दो फायदे होंगे। एक तो आप अगर ब्रेस्ट फीड करा रही हैं तो आपके बच्चे को भी संपूर्ण पोषक आहार मिलते हैं और दूसरा, इस दौरान आपका वजन कम करने में भी ये काफी ज्यादा जरूरी होता है, फायदेमंद होता है। अगर आप बाहर के स्नैक्स खाती हैं, जंक फूड खाती हैं, तो ये चीजें आपके शरीर में फैट को बढ़ा देती हैं। छठी चीज, इस दौरान ओट मील को सेवन में लेती हैं तो ये भी काफी जल्दी आपका वजन घटाने में सहायक होता है और साथ ही हेल्दी होता है आपके लिए और आपके शिशु के लिए जो कि ब्रेस्ट फीड ले रहा होता है। सातवीं चीज, इस दौरान अगर आप पर्याप्त नींद नहीं लेते हैं अगर आप छह घंटे से कम सो रहे हैं तो कम सोने से भी महिलाएं मोटी हो जाती हैं, क्योंकि दोस्तों देखिए, अगर आप पर्याप्त नींद नहीं लेते हैं तो वर्कआउट करने के लिए आपके पास पर्याप्त ऊर्जा नहीं होती है और डिलीवरी के बाद मोटे होने का ये एक मुख्य कारण हो सकता है। तो अगर आप चाहती हैं कि डिलीवरी के बाद आपका वजन कंट्रोल में आ जाए, आपका फैट रिड्यूस हो जाए, तो इन बातों को ध्यान में रखिए और जो टिप्स मैंने आपको बताई है इन सभी पर अगर आप काम करेंगी तो आपका वजन बहुत जल्दी ही लूज होना शुरू हो जाता है और आपका फिगर वैसा ही हो जाता है जैसा कि आप प्रेगनेंसी से पहले थी। तो ये थी जानकारी। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर और फॉलो करना ना भूलिएगा। Thanks for watching. फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay happy, stay healthy.